Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से सीटेट से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम लोग विज्ञान अध्यापन कला, जिसे आप अन्य नाम से भी जानते होंगे, जैसे में विज्ञान शिक्षा शास्त्र या विज्ञान शिक्षण या Science Pedagogy या विज्ञान पेडागोजी के नाम से जानते होंगे, जिस नाम से भी जानते होंगे, आज हमारा टॉपिक वही है, यानी विज्ञान अध्यापन कला या Science Pedagogy. तो चलिए इस टॉपिक पे आज चर्चा करते हैं और पूर्ण रूप से विस्तृत रूप से जानेंगे कि कैसे CTET Paper 2 गणित और विज्ञान में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स कैसे लाएं। गणित की चर्चा हम किसी अन्य वीडियो में करेंगे, आज हम विज्ञान के बारे में चर्चा कर रहे हैं। विज्ञान CTET Paper 2 में देखा जाए तो विज्ञान में टोटल 30 प्रश्न आते हैं। ये 30 प्रश्न दो भागों में बटे हुए होते हैं। पहला आपका होता है विषय वस्तु के से प्रश्न, दूसरा होता है आपका पेडागोजी से संबंधित प्रश्न, यानी अध्यापन कला से संबंधित प्रश्न। थोड़ी सी चर्चा हम विषय वस्तु पे भी कर लेते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखा जाए तो विषय वस्तु से जो प्रश्न होते हैं वो टोटल 20 होते हैं, यानी 20 होते हैं, और जो अध्यापन कला से संबंधित प्रश्न आते हैं वो होते हैं आपके 10। ध्यान से सुनिएगा, विषय वस्तु से जो प्रश्न होते हैं वो होते हैं 20 और अध्यापन कला यानी पेडागोजी से संबंधित जो प्रश्न होते हैं पेपर 2 गणित और विज्ञान में वो होते हैं 10। ये हम पेपर 2 जो गणित और विज्ञान सीटेट में लिए होंगे उसकी चर्चा कर रहे हैं। अगर आपका सामाजिक विज्ञान होगा, पेपर 2 में क्या होगा, सामाजिक विज्ञान होगा, तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है, वो स्किप कर सकते हैं, उनके लिए वीडियो बनाया जा चुका है उनके शिक्षा शास्त्र से संबंधित। ये साइंस वालों के लिए है, यानी जिनका विषय गणित और विज्ञान है, जो टीचर गणित और विज्ञान के बनेंगे उससे संबंधित ये वीडियो है। तो हम बातचीत कर रहे थे विषय वस्तु के बारे में। तो विषय वस्तु में टोटल कितने प्रश्न होते हैं, 20 होते हैं, और अध्यापन कला यानी पेडागोजी से संबंधित 10 प्रश्न होते हैं। तो हम 20 प्रश्न जो पूछे जाते हैं वो कहाँ से आते हैं उसके बारे में चर्चा करते हैं, यानी विषय वस्तु के बारे में। पहले भी मैंने बताया, लेकिन पूर्ण रूप से वीडियो बना रहे हैं तो थोड़ा अच्छे तरीके से समझा दें ताकि कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहे और सीटेट में बहुत ही अच्छा आप करें। विषय वस्तु जो होता है वो क्लास 6, 7, 8 के बुक से होता है, यानी जो एनसीईआरटी द्वारा पब्लिश्ड होता है क्लास 6, क्लास 7 और क्लास 8 का विज्ञान, उससे संबंधित प्रश्न आते हैं, उसी बुक से प्रश्न आते हैं, तो उसे जरूर आप पढ़िएगा। पढ़ने के तरीके भी होते हैं, आखिर उसमें प्रश्न पूछे जाते हैं तो कहाँ से पूछे जाते हैं, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको जानना चाहिए। तो मैं एक पीडीएफ दिखाता हूं आपको, क्लास 8 का चैप्टर नंबर 2 है ये, प्राणियों में पोषण। इसको आपको कैसे पढ़ना है, आखिर किन बिंदुओं पे ध्यान देना है, क्योंकि विषय वस्तु तो मैंने बता दिया कि क्लास 6, 7 और 8 का आपको साइंस का किताब पढ़ना है, यानी विज्ञान का किताब पढ़ना है। उसमें हम क्लास 7 का लेसन नंबर 2 देख रहे हैं। तो इस लेसन नंबर 2 को मैं दिखा के बता रहा हूं कि कैसे इसे पढ़ना है, किस तरीके से इसे पढ़ेंगे ताकि आपको समझ में आए। सबसे पहले आप जो इसमें बोल्ड अक्षर में लिखा गया है, यानी जो बोल्ड किया गया है, इसे जरूर एक बार देख लीजिएगा। जहां भी आपको बोल्ड मिले वो देख लीजिएगा, उसे समझने की कोशिश कीजिएगा कि वो क्या कहना चाहता है। इसके बाद आप कभी-कभी देखे होंगे ये कोष्ठ में जो शब्द लिखे रहते हैं, हमिंग बर्ड वगैरह, तो इसे भी जरूर आप एक बार देखिएगा। यानी देखिए भोजन ग्रहण करने, अंतर्ग्रहण में क्या होता है, भोजन ग्रहण करने की जो विधि होती है उसे अंतर्ग्रहण कहते हैं। तो ये जो कोष्ठ में लिखा रहता है उसे भी एक बार जरूर ध्यानपूर्वक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। कभी-कभी पूरी बातें लिख दी जाती है और वहीं से छोटा सा ऑप्शन दे दिया जाता है जिसको आपको फिल करना होता है। और ये मकरंद वगैरह तो पूछा गया है, आपका बीटेट में भी पूछा गया है, सीटेट में भी ये पूछा गया है। और इसमें कुछ प्रश्न ऐसे भी आते हैं जिसे फिल करना होता है। तो इसके लिए हमने कहा था कि आपको साइंस का कोई भी सहायक पुस्तक लेने के लिए मैंने बोला था, एक वीडियो मैंने बनाया था जिसमें बोला था मैंने कि सहायक पुस्तक जरूर ले लीजिएगा। नहीं होगा आपके पास सहायक पुस्तक तो आप अगर आप विज्ञान ले लिए होंगे एनसीईआरटी बुक का, तो उसका सॉल्यूशन बुक लेने की कोशिश कीजिएगा। सॉल्यूशन मीन्स कुंजिका कह सकते हैं आप उसे, कुंजिका लेने की कोशिश कीजिएगा। बहुत है दीपू वगैरह बहुत सारे लोगों का आया हुआ है, उसे लेने की कोशिश कीजिएगा। कुछ मिस्टेक्स होते हैं लेकिन कोशिश कीजिएगा उस मिस्टेक्स को आप सुधार लें। तो जो भी ये फिल करने वाला आता है इसे भी जरूर देखिएगा। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो सीटेट ने अभी तक सबसे ज्यादा पूछा गया जो प्रश्न है वो पिक्चर से बहुत ज्यादा आते हैं। जैसे मैं अद्भुत सत्य, ये कोष्ठ में भी दिया गया है, एक पिक्चर भी बना दिया गया है, तो इससे जरूर प्रश्न आते हैं। ये हमेशा याद रखिएगा। तो जितने पिक्चर्स है ना उसको या तो नोट्स के रूप में बना लीजिए या उसको लिख लीजिए। जैसे मैं इस पिक्चर्स को देखिए, ये सीटेट में भी पूछा गया है। अब आप लाइन बाय लाइन इसको पढ़ रहे हैं लेकिन इसको नहीं देख रहे हैं, ये कोष्ठ में दिया हुआ है, जबकि सीटेट इसी से प्रश्न पूछता है। ये अधिकतर प्रश्न इसके इसी से आया है, जो पिक्चर्स बने होते हैं उसी से बोल देगा कि इसको लाइन वाइज कीजिए। लाइन वाइज कहने का मतलब पहले कौन होता है, फिर दूसरा स्टेप में क्या होता है, तीसरा स्टेप में क्या करता है। अधिकतर सीटेट यही पूछता है, first step, second step, third, fourth, ऐसे करके लाइन से क्रमानुसार चेक करता है वो। तो उसे भी जरूर देखिएगा। तो अद्भुत सत्य जो है इससे संबंधित प्रश्न भी आया है। इसके बाद ये ग्रसिका कहाँ होती है, कैसे कैसे ये चलता है, इसे भी आप जरूर देखिएगा। इसके बाद मैंने तो पहले से बोल रखा है कि जो भी बोल्ड आपको दिखे उसे जरूर आपको देखना है। और इसमें और भी बहुत सारे, जैसे ये पिक्चर है, इसे भी देखिए कि रदनक के कितने ये बनाए गए हैं। सबसे आगे वाले दांत को क्या कहते हैं, कृतंक कहते हैं। फिर इसके काम क्या है, ये सारे चीज कोशिश कीजिए जानने का, बढ़िया से पढ़िएगा तो ये सारा चीज मिल जाएगा आपको। देखिए ये भी आ, आपका बोल्ड अक्षर में भी है, साथ में ये देखिए कोष्ठ में दिया गया है, तो इसको भी आपको देखना चाहिए, अच्छे तरीके से इसे पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। यानी जो भी आपको दिखे दूध के दांत तथा अस्थायी दांत लिखा गया तो इसे भी आप जरूर पढ़िएगा। यानी जो अलग से बना के एक कोष्ठ वगैरह में या बोल्ड अक्षर में दिया गया है उसे आप जरूर देखिएगा।
इसके साथ ही आगे अगर हम बढ़ते हैं, इसे आप लोग छोड़ देते हैं कि नहीं ये कुछ भी नहीं है, ये तो सिलेबस से बाहर है, नहीं ये यहीं से सीटेट का प्रश्न अधिकतर आते हैं कि वो जानना चाहते हैं कि आपने जब पढ़ा या पढ़ाया किसी क्लास को तो इन चीज़ों पे आपने ध्यान दिया कि नहीं दिया गया। कुछ तो खास होगा तभी तो इस तरीके से इस कलर में अच्छे तरीके से लिख के इन्होंने दिया है, साथ में पिक्चर्स भी है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखिए जीभ पर स्वाद के विभिन्न स्रोत, हमने जब जीभ का बनाया था स्ट्रक्चर तो इसमें बता दिया गया था कि यहाँ पे कौन सा स्वाद आता है, यहाँ पे कौन सा स्वाद आता है। तो ये जरूरी है आपको देखना कि मतलब ये थोड़ा सा परे भी हो जाएगा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें देखिए ये जो है भोजन कैसे जाता है, ये भी सीटेट में पूछा गया है कि भोजन कैसे ग्रसिका से आमाशय में कैसे पहुंचता है। तो भोजन की गति के साथ ये पिक्चर भी दिया गया है किस तरीके से पहुंचता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि पहेली और बूझो दो लोग हैं इसमें, उन्हों वो पहेली कुछ प्रश्न पूछती है, कभी-कभी बूझो इसका जवाब दे देता है, लेकिन कभी-कभी नहीं दे पाता है, तो उसका भी आंसर आपको पता होना चाहिए। ये कब होगा, जब सहायक पुस्तक आप लेंगे तो। और इसमें बहुत सारे प्रश्न पहेली और बूझो ने पूछे हैं, और मैं कहूँगा कि इसको विस्तृत रूप से पढ़िएगा तो बहुत ही मजा आएगा। दस्त क्या होता है, किस तरह से होता है, ये सारी चीज़ आपको पढ़ने होंगे। और इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट बात मैं बता देता हूँ, जैसे प्रमुख शब्द जो आज तक आपने नहीं देखा होगा, जब पूरा लेसन पढ़ लीजिएगा तो जो प्रमुख शब्द है ना, जैसे अवशोषण, तो क्या आपको पूरे चैप्टर में अवशोषण मिला था? क्या होता है अवशोषण, अवशोषण का क्या कुछ और नाम भी है? लाला ग्रंथि क्या होता है, लाला ग्रंथि। दीर्घ रोम क्या होता है, दीर्घ रोम। यानी प्रमुख जो शब्द है ना, ये टोटल को लिख लीजिए और डैश देके इसके बारे में जरूर लिख लीजिए कि ये होता क्या है। ये पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका है। और जो भी इंपॉर्टेंट शब्द है ना वो आपके सामने आ जाएंगे। निष्कासन क्या होता है, अवशोषण क्या होता है, आप जानते हैं निष्कासन में बाहर करना होता है, लेकिन ये किस संदर्भ में है, क्या निष्कासित होता है, किस तरीके से होता है, वहां पे आप लिख लेंगे तो हमेशा आपके लिए फायदेमंद होगा। इसके बाद आपने क्या सीखा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप कहिएगा कि आपने क्या सीखा, जो हमने पढ़ा था वही है, नहीं, बहुत सारी चीज़ें ना आपको स्टेप बाय स्टेप नहीं मिलता है। जैसे मैं एक सीटेट में प्रश्न था, पाचन एक जटिल प्रक्रम है जिसमें अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, निष्कासन शामिल है। इसको अब, अ, 1 2 3 4 5 करके तो दे दिया गया है, लेकिन इसे कहेगा क्रम अनुसार टिक करे कि क्रमानुसार टिक करे उसको, तो ये इधर उधर करके दे देगा। तो आपको स्टार्टिंग में देखना है कि अंतर्ग्रहण करते हैं, सबसे पहले भोजन को अंदर लेते हैं, फिर भोजन जैसे अंदर लेंगे तो मुंह से जो ग्रंथि होता है वहां से लार वगैरह, अम, निकलने लगता है, वहीं से पाचन क्रिया शुरू होती है। तो पहले अंतर्ग्रहण करेंगे, फिर वहां से पाचन होना शुरू हो जाएगा, फिर उसका अवशोषण होगा, फिर स्वांगीकरण होगा, फिर निष्कासन होगा। सबके बारे में हमने बताया भी आपको।
तो इस पे भी जरूर ध्यान दीजिएगा। ये लाइन बाय लाइन सबको आपको देखना है। और इसके बाद जैसे मैं ये सारे पॉइंट्स हैं, इसके बाद आपको जो भी अभ्यास प्रश्न दिए गए हैं उसे भी बनाने की जरूर कोशिश कीजिएगा। और इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट वो है आपका कि आप लोग इतना पढ़ने के बाद ना, ये लाला ग्रंथि किसके साथ है, ये सारा चीज़ आप करके ये कर देंगे। हमने वीडियो भी बहुत सारे बना के रखे हैं साइंस का, उसे भी जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये सब पिक्चर देखने के बाद आप लास्ट में जहां आप नहीं पहुंच पाते वहां हम आपको लेके जा रहे हैं। क्या आप जानते हैं, ये जरूर देखिएगा। किसी बकरी के दूध में मिलने वाली वसा की संरचना गाय के दूध की वसा की अपेक्षा सरल होती है, अतः बकरी के दूध का पाचन गाय के दूध की अपेक्षा आसान होता है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और हम लोग करते क्या है ना, इस सबको देखते नहीं है, बिना देखे आगे हम बढ़ जाते हैं, क्योंकि हमने हमें लगा कि जो भी लाइन बाय लाइन सर कहते हैं, लाइन बाय लाइन हम पढ़ लिए, लेकिन ये सब देखने की क्या जरूरत है। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर विषय वस्तु पढ़ते हैं ना तो पूरे तरीके से एक लेसन को अच्छे तरीके से निचोड़ के अपने अंदर डाल लीजिए, निचोड़ के डाल लीजिए ना, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो इतने सारे तरीके हैं जिसे आप पढ़ सकते हैं और ये बहुत ही अच्छे तरीके हैं, आपको इसी तरीके से पढ़ना चाहिए। आपको प्रमुख शब्द पे भी विशेष ध्यान देना चाहिए। बहुत सारी चीजें यहाँ पे क्लियर होती है। ये पादप क्या है, किस संदर्भ में प्रयोग किया गया पादप किसके लिए प्रयोग किया गया। अगर लेसन में कहीं टॉपिक छूट गया भी गया होगा ना, तो यहाँ पादप डैश दे के पूरा लिखेंगे ना, बहुत ही अच्छा आपके लिए तैयारी हो जाएगा। बहुत सारे तरीके हैं आपके पढ़ने के, जैसे पादप में इसी का इस्तेमाल किया गया, देखिए ये पादप है और इससे सीटेट में प्रश्न पूछा गया है, क्यों है ये पादप, क्यों बनता है इस तरह का पादप। और इसके अलावा जैसे मैं आपने बोला तो मैं आप ही से क्वेश्चन पूछ लेता हूं। जैसे पहेली ने क्वेश्चन पूछा, उन्होंने पहेली जानना चाहती है कि ये जंतु भोजन करते समय इसे भली भांति क्यों नहीं चबा पाते। जैसे गाय भैंस है उनके बारे में है ये प्रश्न, पूरा पढ़िएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो ये भली भांति भोजन को क्यों नहीं चबा पाते, यानी खाते समय ही क्यों नहीं चबा पाते, जल्दी जल्दी क्यों खाते हैं ये, तो इसका उत्तर क्या होगा जानते हैं? चलिए थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। लेसन तो मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा बता देता हूँ। ये होता क्या है, जो भी जुगाली करने वाले होते हैं ना, रुमनंती उसको कहा जाता है। कुछ जंतु घास तथा झाड़ियां खाते हैं जिसमें सेलुलोज तथा मोटा चारा होता है। क्या होता है उसमें? सेलुलोज तथा मोटा चारा होता है। सेलुलोज को तोड़ने हेतु अत्याधिक चबाने एवं लार की आवश्यकता होती है। फिर से सुनिए, सेलुलोज जो होता है उसको तोड़ने हेतु अत्याधिक चबाने और लार की आवश्यकता होती है। अतः रोमंथियों को चारा पर्याप्त समय तक चबाना पड़ता है। वे यदि वे खाते समय ही देर तक चबाएं तो उन्हें बहुत समय लगेगा और उन्हें खाने का समय कम मिलेगा। अतः पहले पेट भर चारा खाकर ही आराम से बैठते हैं और जुगाली करते हैं।
इसका आंसर ये होगा। तो इस तरीके से आपको देखना चाहिए। जैसे मैं बूझो, आप फिर प्रश्न पूछ दिया, देखिए उत्तर नहीं दिया गया लेकिन आपको समझना चाहिए। और सीटेट की तरफ से ये भी कहा गया है, सीटेट सॉरी एनसीईआरटी की तरफ से ये भी कहा गया, जब इनका स्टार्टिंग में पढ़िएगा, जब स्टार्टिंग होगा तो वहाँ पे पढ़िएगा तो वहाँ पे बोला गया है कि किसी भी तरह का परेशानी आपको होता है तो आप उन्हें ईमेल कर सकते हैं। कोई आंसर अगर आप बच्चे को नहीं दे पा रहे हैं तो उन्हें ईमेल कीजिए, वो आपको जवाब देंगे। इसके अलावा दूसरा प्रश्न अगर देखते हैं, बुझो जानना चाहता है कि मनुष्य मवेशी की तरह सेलुलोस को क्यों नहीं पचा सकता, क्यों नहीं पचा सकता? अब ये भी अच्छा प्रश्न है, लेकिन क्यों नहीं पचा पाता? इसका आंसर देखिए कैसे होता है। रूमिनेंट्स में छोटी आंत और बड़ी आंत के मध्य एक थैलीनुमा बड़ी संरचना होती है जिसे अंधनाल कहते हैं। यहाँ भोजन के सेलुलोज का पाचन कुछ जीवाणुओं द्वारा किया जाता है। किससे किया जाता है? जीवाणुओं द्वारा किया जाता है। क्या कहते हैं उस थैलीनुमा को? अंधनाल कहते हैं। आगे इसमें है कि ये जीवाणु मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं, अतः मानव सेलुलोज का सेलुलोज को पचा नहीं सकते। तो इस तरीके से अगर आप पढ़ते हैं तो निश्चित ही अच्छे मार्क्स आपके विषय वस्तु में आएंगे। तो ये हुआ अभी चर्चा विषय वस्तु का, जिसे आपने बखूबी समझा होगा किस तरह से पढ़ना है आपको और किस क्लास तक पढ़ना है। साइंस का क्लास सिक्स से क्लास एट तक पढ़ना है। देखिए विषय वस्तु पे इतनी चर्चा होगी, अब हम चले मेन टॉपिक पे, यानी अध्यापन कला यानी पेडागोजी पे। और मुझे नहीं लगता कि आप आज के बाद आ, कोई नोट्स को पढ़ना पसंद करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप एनसीईआरटी बुक ही पढ़ें, बहुत ज़रूरी है बुक, क्योंकि देखिए छोटे-छोटे चीज़ों से ना प्रश्न निकलते हैं जिसमें आप गलतियाँ कर पाते हैं, कर देते हैं। आपको सीटेट पास होना है तो बस पढ़ना तो है, सिक्स सेवन एट का बुक पढ़ना है। कितने दिन लगेंगे सिक्स सेवन एट का बुक पढ़ने में या नोट्स बनाने में? आप अपने तरीके से नोट्स बनाएंगे तो सबसे बेहतर होगा। जैसे मैं अगर नोट्स बना के दूं, मैं चाहता हूं कि सारे चीज़ उसमें इंक्लूडेड हो, लेकिन अगर मैं नोट्स बना के दूंगा तो अपने तरीके से बना के दूंगा, लेकिन आप बनाएंगे ना तो आपको पता होगा कि कौन सा चीज़ मतलब कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप हमेशा नोट्स के फिराक में रहते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम होता है, मैं नोट्स बना के तो दूंगा ही, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आएगा ना कि जो इंपॉर्टेंट लगेगा वो मैं आपको प्रस्तुत करके दे दूंगा, लेकिन कुछ बातों को इग्नोर भी करना पड़ता है क्योंकि मुझे लगता है ये आसान होगा, लेकिन हो सकता है वो आसान चीज़ आप नहीं जानते होंगे और वहीं से प्रश्न आ जाए, फिर फंस जाएंगे ना। इसलिए मैं कहता हूँ हमेशा कि पढ़ना है तो एनसीईआरटी पढ़िए। पढ़ने का तरीका हमने आज इस वीडियो में डिस्कस कर लिया। इसके बाद हम बात करते हैं, यहाँ आते हैं हम लोग फिर से। अब हम बात करेंगे ये अध्यापन कला, विज्ञान अध्यापन कला और या Science Pedagogy के बारे में। इसकी तैयारी कैसे करें? आपको पता है कि इसमें 10 प्रश्न होते हैं, विषय वस्तु से आपके 20 प्रश्न होते हैं जिसका डिस्कशन हो गया। अब जो 10 प्रश्न आते हैं तो आमुख इसमें दिया गया है, विशेष रूप से कुछ ज़्यादा नहीं दिया गया है, आमुख दिया गया है।
तो आमुख जितने भी बुक हैं इनके सारे में सेम है, सारे में सेम है आमुख। जैसे क्लास सिक्स का, क्लास सेवन का, क्लास एट का आमुख ही दिया गया और निर्देश वगैरह कहीं भी नहीं दिया गया एनसीईआरटी बुक में कि शिक्षकों के लिए ये निर्देश स्पेशल है। तो इनके प्रश्न आते हैं तो कहाँ से आते हैं ये भी पूछने वाली बात है। आमुख, आमुख दिया गया है तो आप साइंस पढ़ें या पेपर वन का भी जो हम चर्चा कर रहे थे पिछले वीडियोस में पर्यावरण अध्ययन में, वहाँ भी आमुख सेम है, यहाँ भी आमुख सेम है। तो आते कहाँ से प्रश्न पैडागोजी के, ये समझना बहुत जरूरी है। तो देखिए इनके प्रश्न जो होते हैं ना, को दो चीज़ों का नाम मैं पहले ले रहा हूँ, लेकिन रेयर केस में यहाँ से प्रश्न आते हैं। जैसे मैं NCF की बात की जाए तो NCF का अगर देखा जाए, NCF हुआ या RTE 2009 हुआ, तो इन सारे के जब प्रश्न आते हैं इनको रेयर केस में आते हैं, एक या दो प्रश्न कभी-कभी आ जाते हैं। जैसे 2014 में एक प्रश्न आया था, फिर इधर देखिए कि 2018 में एक प्रश्न आया है, 2015 में एक भी प्रश्न आपको NCF वगैरह चाहे RTE वगैरह से नहीं मिलेगा। तो ये कभी-कभी ये प्रश्न आते हैं, लेकिन आपको देखना जरूरी चाहिए क्योंकि एक-एक मार्क्स ना बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। हम चाहते हैं कि 120 प्लस आप करें, तो एक-एक मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हम आपसे कहेंगे कि NCF आप जरूर पढ़ें और कुछ पीडीएफ भी हैं उसकी भी चर्चा करेंगे अभी हम, लेकिन हम बता रहे थे NCF के बारे में। तो NCF से रेयर केस में प्रश्न आते हैं तो वो आपको देखना चाहिए। जैसे 2018 में RTE से आया था और 2014 में NCF से आया था, तो ये सारी चीज़ आपको देखना पड़ेगा। कभी-कभी आते हैं, लेकिन आते हैं, लेकिन आते हैं। इसके बाद हम शिक्षण विधियों की चर्चा कर रहे हैं। वैसे अभी शिक्षण विधि का तो पीडीएफ हमने नहीं बनाया है, लेकिन शिक्षण विधि सबका सेम ही होता है। कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि क्या शिक्षण विधि कहता है, लेकिन इसके लिए भी हम वीडियो जरूर लेके आएंगे शिक्षण विधि का भी। उस अब शिक्षण विधि का क्या है, तो शिक्षण विधि में कभी-कभी कभी रेयर केस में एक प्रश्न आता है। अगर आप ज्यादा ध्यान शिक्षण विधि पे देंगे ना तो फंस जाएंगे। ज्यादा ध्यान शिक्षण विधि पे मत दीजिए, NCF वगैरह RTE वगैरह पे दीजिए, लेकिन ज्यादा ध्यान आप शिक्षण विधि पे मत दीजिए। रेयर केस में एक या दो प्रश्न आएंगे, क्योंकि ये सीटेट है ना कि अदर टेट है जिसमें थ्योरी से ज्यादा प्रश्न आते हैं। थ्योरी से नहीं आते, अप्लाइड मोड के प्रश्न होते हैं, प्रैक्टिकल प्रश्न यहाँ ज्यादा पूछे जाते हैं। तो दो चीजें क्लियर हुआ, शिक्षण विधि आपको देखना चाहिए, बस थोड़ा सा एक नजर देखना चाहिए, NCF देखना चाहिए, इसके बाद CCE देखना चाहिए। CCE का मेरे पास पीडीएफ है, CCE देखना चाहिए, मैं दिखा देता हूं आपको पीडीएफ जो है ये आपके पास, अ, मैंने, अ, एक दो तीन चार पीडीएफ मैंने रखा है विज्ञान शिक्षण का और CCE साइंस, देखिए CCE साइंस है ये, और आकलन साइंस, आकलन से भी प्रश्न आते हैं। हम CCE की चर्चा कर रहे थे, यानी इस पीडीएफ से संबंधित भी प्रश्न आते हैं, इसको मैं खोल के दिखा देता हूं।
ये सतत एवं समग्र मूल्यांकन CCE और उच्च प्राथमिक स्तर पर प्रतिमान सामग्री। तो CCE ये विज्ञान के लिए है, आप देख सकते हैं ये किसके लिए है, विज्ञान के लिए है, और इसको भी आपको जरूर देखना चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं दूसरे पीडीएफ की, यानी आपको CCE जरूर देखना चाहिए, एक बार एक नज़र देख लीजिए, बहुत जरूरी है देखना। इसके बाद हम बात कर रहे थे आकलन की और अप्लाइड मोड के जो प्रश्न होते हैं वो, तो आकलन भी बहुत जरूरी है। आकलन के लिए एक विशेष पीडीएफ है जो मैं आपको दिखाता हूं। ये आकलन पर स्रोत पुस्तक कक्षा सिक्स टू एट के लिए, और ये है आपका विज्ञान का, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको जरूर देखना चाहिए। पेजेस बहुत ज़्यादा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, 176 इसके पेजेस है, लेकिन इसको एक बार देख लीजिएगा अच्छे तरीके से ना, बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, क्रियाकलाप क्लियर हो जाएगा, आकलन से संबंधित हमेशा एक प्रश्न रहता है वो क्लियर हो जाएगा, और आपका एक तरह से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि बच्चों को पढ़ाना है तो कैसे पढ़ाना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद देखा जाए तो अप्लाइड मोड के प्रश्न होते हैं, तो अप्लाइड मोड के प्रश्न, ये विज्ञान की चर्चा हो रही है, तो अप्लाइड मोड के प्रश्न तो यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा आएंगे। क्यों आएंगे? क्योंकि आपको बच्चों को सिखाना है, तो साइंस में अगर सिखाने की बात की जाए तो ज्यादा से ज्यादा अवसर देना चाहिए। हमेशा याद रखिएगा, साइंस है को ज्यादा से ज्यादा उन्हें अवसर देना, उनकी जिज्ञासाएं शांत करना, उनके अंदर जिज्ञासाएं पैदा करना, कुछ खोज करने की प्रवृत्ति उनको देना कि कुछ खोजे, कुछ अवसर मिले, कुछ करके दिखाए, करके सीखे, इन सारी बातों पे ज़्यादा बल देना होता है। तो इसीलिए इनसे संबंधित प्रश्न ज़्यादा आते हैं, क्योंकि ये साइंस है और साइंस में अवसर दीजिएगा ना तभी कुछ करेगा बच्चा। अब पूरा चीज डिपेंड किस पे हो रहा है, धीरे धीरे साइंस पे डिपेंड हो रहा है। तो साइंस पे डिपेंड हो रहा है कि बच्चा कब ज़्यादा सीखेगा, कब अच्छे तरीके से सीखेगा, जब वो करके सीखेगा। ऐसा नहीं है कि आपने थ्योरी पढ़ा दिया, ये ऐसे होता है, ये ऐसे होता है, उसके कंसेप्ट में बैठ गया, इसका मतलब क्या, वो समझ गया, नहीं समझा। लेकिन वही चीज़ प्रैक्टिकल करके आप दिखा रहे तो थोड़ा सा समझेगा, लेकिन वही खुद करके सीखता है तो पूरा अच्छे तरीके से सीखेगा। आपको भी मैं कहूँ कि ऐसा करता हूँ कि मैं आज थ्योरी पढ़ा देता हूँ और प्रैक्टिकल करने की जरूरत नहीं है, मतलब समझिए ऐसे ऐसे होता है। लेकिन वही चीज़ मैं उसी क्लास में, मतलब वो क्लास मेरा एक खत्म हो गया, दूसरे क्लास में मैं जाऊं, फिर मैं आपसे कहूं कि ये ऐसे होता है, प्रैक्टिकल करके आपको दिखाऊं, ये ऐसे होता है, ये लिक्विड ऐसे मिलता है, फिर ये ऐसे बन के तैयार होता है, तो आपको कैसा लगेगा? थोड़ा सा अच्छा लगेगा। लेकिन वही चीज़ मैं आपको दे दूं कि मैं करके दिखा दूं, फिर आपको बोलूं कि ऐसे करके देखिए क्या होता है, तो आप क्या कहेंगे? आ, मतलब आप छोड़ेंगे नहीं क्लास को, इतना मजा आएगा आपको कि हमको कुछ करके देखने को मिल रहा है, हम कुछ करेंगे। फिर उसमें वहां से आपके प्रश्न उठने शुरू हो जाते हैं। और बच्चों को कभी प्रश्न से मना नहीं करना चाहिए।
सी एनसीईआरटी भी कहता है कि बच्चों के जितने भी प्रश्न उनके उत्तर दीजिए, अगर कुछ बच जाते हैं तो मेरे पास भेजिए, हम उन्हें शांत करने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों को कभी मना नहीं करना है कि ये प्रश्न आपको नहीं पूछना चाहिए, कम पूछिए, ऐसा कभी मत सोचिए। उन्हें तो ऐसा खोल दीजिए कि जितने प्रश्न हैं उतने पूछिए और आप उसके जवाब दें। और कभी गलीन महसूस मत होइएगा कि ये प्रश्न हमको नहीं आ रहा है, खोज के देंगे आंसर। बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जिससे हमें खोजना पड़ता है, मुझे भी खोजना पड़ता है बहुत सारी चीज़ों के प्रश्न। दिन रात जब आप पढ़ेंगे ना तो बड़ा मजा आएगा जब नए प्रश्न मिलते हैं तो। चलिए, हम बात कर रहे थे इसमें आकलन साइंस की, फिर एसएससी आपको पढ़ना होगा, फिर आपको Science & Math का NCF से संबंधित जो क्वेश्चन आंसर होते हैं इसे भी आपको देखना चाहिए। इसे मैं खोल के आपको दिखा देता हूं। ये क्वेश्चन आंसर है, ये अभी इंग्लिश वर्जन में है, मैंने मेल किया इनको, जैसे ही हिंदी वर्जन में मिलेगा मैं आपको जरूर ला के दिखाऊंगा। ये जितने भी प्रश्न हैं NCF से संबंधित वो प्रश्न इसमें है। ये पीडीएफ मैंने टेलीग्राम ग्रुप में भी डाला है, आप वहां से देख सकते हैं। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे प्रश्न यहाँ से भी उठ के चले आते हैं। ये सारे चीज़ें इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं, चैप्टर 1 चैप्टर 2 करके, तो इन सारे प्रश्नों को आपको देखना चाहिए, एक बार देख लीजिएगा। जैसे ही हिंदी वर्जन आएगा वैसे ही हम आपको उपलब्ध करा देंगे। इसके अलावा आपको चौथा मैं बता रहा हूँ विज्ञान शिक्षण, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। विज्ञान शिक्षण, इसे आपको जरूर पढ़ना चाहिए। यहाँ पे आप विषय सूची देख सकते हैं। विषय सूची में विज्ञान की प्रकृति, विज्ञान प्रौद्योगिकी, विज्ञान शिक्षा वैधता के प्रकार, इसमें बहुत सारी चीजें हैं। नवाचारी कार्यक्रम, हस्तक्षेपों से सबक और प्रारंभिक स्तर पे कक्षा 1 से 5 तक, उच्च प्राथमिक स्तर पे कक्षा 6 टू 8 तक, तो ये सारी चीज़ उसमें क्या विषय वस्तु है, क्या शिक्षा शास्त्र होना चाहिए, किस तरीके से आप आकलन करेंगे, इस सारे की चर्चा है। तो इसे भी आपको जरूर देखनी चाहिए। ये भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में पीडीएफ मिल जाएगा। बहुत सारे पीडीएफ हमने दे रखे हैं, बाकी सब पीडीएफ आपको जल्दी उपलब्ध हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको जरूर देखना चाहिए। अगर इतना आप क्लियर करके जाते हैं तो निश्चित ही बहुत सारे चीज़ें आपके पास क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद कहीं और जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी और एवरीथिंग क्लियर हो जाएगा और माइंड भी एकदम ब्रॉड हो जाएगा। इतना सारा पढ़ लेंगे ना, उसके बाद आपको साइकोलॉजी में कभी दिक्कत होगी ही नहीं। बस गए टिक किए, आप तो सोचेंगे कि साइकोलॉजी का प्रश्न है, आप सोचेंगे कि साइंस में विषय वस्तु का प्रश्न है। जिस तरीके से हमने बताया ना उस तरीके से 30 में 28, मैं कहता हूं कि इस तरीके से पढ़ के जाते हैं, 28 फिक्स है। अगर आपसे मिस्टेक्स कभी नहीं होता है तो, मिस्टेक्स कभी-कभी होता है, वो ह्यूमन नेचर है, लेकिन अगर आपसे मिस्टेक्स नहीं होगा ना तो 28 फिक्स है। 2 नंबर इसलिए कहता हूँ क्योंकि सीटेट इधर उधर करना शुरू किया उन्होंने, और ये नहीं कहना चाहिए लेकिन मुझे लग रहा है, तो 1-2 नंबर ठीक है, लेकिन 28 तक मैं एकदम निश्चित करता हूँ आपके फिक्स हो जाएंगे।
और इस वीडियो में हम लोग सितंबर 2015, सीटेट सितंबर 2015 में जो प्रश्न है उसे भी सॉल्व करके देखिए लाइव दिखाते हैं कि कैसे वो सही होते हैं। क्यों डरते हैं आप कि ये गलत हो जाएगा, क्यों डरते हैं कि ये नहीं हो सकता, वो सारी चीज़ों का डाउट हम क्लियर करते हैं और दिखाते हैं लाइव कैसे प्रूव होते हैं कि सीटेट सितंबर 2015 सॉल्व करके ये सारे कंसेप्ट कैसे लागू होते हैं। एंड जो चीज़ हमने बताया कि अप्लाइड मोड के ज़्यादा प्रश्न होते हैं और इन इन चीज़ों पे आपको ध्यान देना है, जैसे प्रैक्टिकल बातों पे ज़्यादा ध्यान देना है, उनका जो भी हो वो करके सीखे, उन्हें अवसर मिले और जो भी प्रश्न हो वो पूछे, वो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न पूछें कि ये सारे चीज़ होने चाहिए। इसके अलावा भी अगर कुछ रिमेंबर जैसे याद करने वगैरह की बात होगी, वो डांटने वगैरह की बात होगी, वो हमेशा गलत होते हैं। इसी कंसेप्ट पे वो लोग क्वेश्चन बनाते हैं और हमेशा पूछते हैं। और इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा आपको परेशानी होगी, इतना पढ़ लीजिएगा काफ़ी है। फिलहाल हम चलते हैं और प्रश्न देखते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न हैं इसमें और आपके सामने लाइव सॉल्व करके दिखाते हैं कि कितनी आसानी तरीके से इसे सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मैं देखा जाए तो 61 नंबर क्वेश्चन है, टोटल 10 क्वेश्चन है इसमें पेडागोजी से संबंधित, उन्हें हम सॉल्व करेंगे। शिक्षक द्वारा कक्षा 7 के बच्चों को पानी बचाओ विषय पर अधिगम को किस प्रकार अधिगम सार्थक बनाया जा सकता है, किस प्रकार अधिगम सार्थक बचाया जा सक बनाया जा सकता है। इसमें देखा जाए तो अंडरलाइन कीजिएगा, ये बच्चे आ, मतलब किस कक्षा के हैं, तो ये हैं आपके कक्षा 7 के। कक्षा 7 में देखिएगा कि पानी से संबंधित दो लेसन है। जब आप पढ़ेंगे शीर्षक याद होगा तो निश्चित ही बता पाएंगे, उसमें कुछ चर्चाएं भी है इसकी, उसे आपको देखना चाहिए। अब यहाँ पे है कि पानी बचाओ विषय पर अधिगम को किस प्रकार अधिक सार्थक बनाया जा सकता है। क्या करना है, अधिक सार्थक बनाना है, अधिक उपयोगी बनाना है, तो क्या किया जा सकता है। पहला, पोस्टर बनवाकर, सबसे कहिए कि आप पोस्टर बना के लेके आइए क्लास 7 के बच्चे को। दूसरा है निबंध लिखवाकर, उस पर कहिए निबंध लिखिए आप लोग, जो आम जिंदगी में देखिएगा कि टीचर यही कर रहे होते हैं, पोस्टर बनवा लीजिए, निबंध लिखिए। तीसरा थोड़ा लंबा आंसर है, लास्ट में पढ़ते हैं। लंबे वाले ना हमने पहले भी बताया कि अधिकतर सही होते हैं, लेकिन कभी-कभी गलती भी हो जाती है, ये भी याद रखिएगा। चलिए 3 नंबर को मैं रोक रहा हूँ, 4 नंबर पढ़ता हूँ। पहली पहेली प्रतियोगी करवाकर, यानी जो भी पहेली वगैरह होता है, पहेली जो बुझाया जाता है वो सब करवा के। 3 नंबर है बच्चों को पानी की खपत पर अपने मोहल्लों के लोगों का साक्षात्कार तथा जल जांच करवाकर। अब आपको बताइए कि पोस्टर बनवाते हैं तो कुछ नया हमने किया? आप ड्राइंग बनाना सीख रहे हैं, ना कि साइंस का क्लास कर रहे हैं। क्या सीख रहे हैं आप? ड्राइंग बनाना सीख रहे हैं।
कंसेप्ट क्लियर हुआ? आप क्या कर रहे हैं, ड्राइंग बना रहे हैं, ना कि साइंस का काम कर रहे हैं। साइंस क्या करवाता है, कुछ साइंस आपको करवाता है प्रैक्टिकल रूप से अप्लाइड, मतलब अप्लाइड करके, यानी वो चीज करके सीखना, हमें जानना है कि होता है तो कैसे होता है, क्या ये गंदा है, क्या है ये चीज, क्यों हम कर रहे हैं, ये प्रश्न होना चाहिए, कैसे होगा, ये चीज होना चाहिए। दूसरा, निबंध लिखवा के, यानी लेखनी का प्रैक्टिस करवा रहे हैं, थ्योरी, मतलब थ्योरी उनको पीएचडी करना है जैसे लोग कहते हैं, उन्हें थ्योरी लिखना है केवल। चौथा है पहेली, पहेली सिखा रहे हैं कि पहेली बनाइए उस पर। लेकिन तीसरा इसमें ऑप्शन जो है ना, बच्चों को पानी की खपत पर अपने मोहल्लों के लोगों का साक्षात्कार करना, यानी उनसे पूछना कैसे खपत करते हैं, क्या होता है, ये कितना प्रैक्टिकल हुआ, यानी एक बाहरी जो वातावरण है जो उसके आसपास है वो अंदर बच्चों के सामने डाल रहे हैं। कंसेप्ट क्लियर हुआ? ठीक से कंसेप्ट एक बार क्लियर हो जाएगा ना तो दोबारा कभी गलती होगा ही नहीं। बाहरी वातावरण को क्लासरूम में लेके आ गए, बच्चे को भी मजा आने लगा, अरे इनके पास गए थे, ये बाबा है, ये है, तो ऐसा होता है। कितना प्रैक्टिकल रूप से होगा, कितना मजा आएगा बच्चे को पढ़ने में। ये चीज़ अगर आप करते हैं ना तो ये पढ़ाई नहीं होगा, एक खेल हो जाएगा। जो बच्चे डरते हैं ना स्कूल से आने के लिए, वो भागे भागे आपके स्कूल में आएंगे। ये बहुत अच्छा पढ़ाया जाता है, जो होता है वही तो पढ़ाते हैं, जो यहाँ वातावरण में हो रहा है, जो मेरे घर आसपास होता है वही। हम कल ही तो देखे थे, उनसे पूछे थे, हम पूछे थे कैसे क्या होता है, फिर हम ये जाने, फिर वो डिस्कस करेंगे तो डिस्कस करने से भी ज्ञान बढ़ता है। फिर साक्षात्कार करेंगे तथा जल जांच करवाकर, अब जल जांच का भी इसमें इंक्लूड कर दिया जाए, ये थोड़ा सा तो है लेकिन इसको भी इंक्लूड कर दिया जाए तो कितना बेहतर होगा। तो आप टिक क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है, बस क्वेश्चन पढ़ना है, दो सेकंड नहीं लगेगा, आप टिक कर देंगे और निश्चित ही वो सही हो जाएगा। इसके बाद अगला देखते हैं। अगला इसमें क्वेश्चन देखा जाए तो है, ये थोड़ा सा लंबा, सीटेट में थोड़ा लंबे प्रश्न पूछे जाते हैं, इससे डरिएगा नहीं, बहुत ही आसान होते हैं। कक्षा सिक्स, अब ये किसके, कौन से बच्चे हैं, कक्षा छः के बच्चे हैं के विद्यार्थियों को पाचन पर पढ़ाने से पहले, यानी जो भी पाचन है ना उसको पढ़ाने से पहले, यानी आपने पाचन स्टार्ट नहीं किया, पाचन क्रिया कैसे होती है, क्या होता है पाचन, ये चीज़ नहीं पढ़ाया, तो उससे पहले एक अध्यापक ने उन्हें मानव शरीर का एक रेखा चित्र देता है। क्या देता है, एक रेखा चित्र देता है, यानी मानव शरीर का एक रेखा चित्र उन्हें दिया। रेखा चित्र मीन्स रेखा द्वारा बनाया गया चित्र। किसी चीज को समझना दो भागों में तोड़िए, निश्चित ही अर्थ निकल जाएगा। और उन्हें कहता है कि वे उन सभी अंगों को चित्रित करें जिनसे होकर उनके विचार से भोजन उनके खाने के बाद गुजरता है, खाने के बाद, यानी वो चाहते हैं कि आप सभी लोग ये ले लीजिए रेखा चित्र और उस पर अंगों को चित्रित कीजिए जिनसे आपको लगता है कि यहाँ से भोजन जब हम खाते हैं तो वहाँ से होकर गुजरता है। अब इस प्रकार के जो प्रश्न है पढ़ते हैं हम लोग, इस प्रश्न को पूछने के लिए अध्यापक का क्या उद्देश्य हो सकता है। उन्होंने पाचन नहीं पढ़ाया, लेकिन एक उन्होंने रेखा चित्र दिया और कहा कि इसमें बताइए कि भोजन कहाँ से कहाँ तक जाता है। ठीक है, यही प्रश्न है। अब वो चाहते कि क्या उद्देश्य है उसका, क्यों दिए हैं वो, ये जानना है। और ऐसा अधिकतर टीचर करते हैं। देखिए कितना प्रैक्टिकल रूप से है, आप क्लासरूम में गए कुछ नया करके दे दिए, ये एक तरह से नया भी है, आपने ऐसा देखा भी नहीं होगा, लेकिन ऐसा करना चाहिए। अब इसमें ऑप्शन देखिए, ऑप्शन एक है विद्यार्थियों की रेखा चित्र बनाने की कला को परखना, क्योंकि अब देखिए रेखा चित्र बनाने की कला यानी ड्राइंग बनाना छोड़ेंगे नहीं, ऑप्शन है परखना, क्योंकि जीवन विज्ञान में रेखा चित्र बनाना एक महत्वपूर्ण कौशल है। क्या गजब की बात है, मतलब आप पहले क्वेश्चन का कंसेप्ट क्लियर हो गया, दूसरा क्वेश्चन ऑटोमेटिक आप काट देंगे ना, कहेंगे कि ये तो मतलब जीवन जीवन क्योंकि जीवन विज्ञान में, जीवन विज्ञान जो है रेखाचित्र बनाने एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मतलब उससे फायदा क्या होगा, किसी भी चीज का अगर फायदा ढूंढिएगा ना तब कुछ आपको पता भी चल जाएगा। इसमें क्या होगा रेखाचित्र बनाने से, यानी ड्राइंग उन्हें सिखा रहे हैं, सिखाइए। ऑप्शन को क्या करेंगे हम लोग, काट देंगे कि नहीं ये नहीं है, ये उद्देश्य कभी हो सकता है। चलिए अगला है पाचन तंत्र के बारे में विद्यार्थियों की समझ को समझना और तदनुसार उनका श्रेणी करना। इसमें हम बाद में समझते हैं, नीचे वाले ऑप्शन पे चलते हैं आप आगे। मानव शरीर और पाचन के बारे में विद्यार्थियों के पूर्व विचारों की पड़ताल करना ताकि भावी शिक्षण अधिगम सत्र को तदनुसार नियोजित किया जा सके। ये थोड़ा सा अच्छा है, ये देखिए दोनों में थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, इसलिए हम आपको समझाएंगे लास्ट में इन दोनों को, लेकिन तीसरा देख लेते हैं हम लोग। पता लगाना कि किस विद्यार्थी ने पहले से पाठ पढ़ा हुआ है, इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं। पता लगाना कि किस विद्यार्थी ने पहले से पाठ पढ़ा हुआ है और कक्षा में तैयारी करके आना तथा तदनुसार उनका श्रेणीकरण करना। चलिए ये सब हम छाड़ देते हैं, श्रेणीकरण करना। इन्होंने कहा क्या कि विद्यार्थी से पहले से पाठ पढ़ा हुआ है, अभी ये पता करना कि कौन सा विद्यार्थी पहले से पाठ पढ़ा हुआ है। इसका मतलब या तो आपने कहा था कि पढ़ के आइए तो आप डांटने के लिए तैयार हो जाएंगे क्यों नहीं पढ़ा ये, तो वो तो काम करना नहीं है, या ये पढ़ना कि क्या कोचिंग वोचिंग में जाता है क्या, देख ले कि जानता है कि नहीं। तो ये चीज़ आपको नहीं करना है। आप इतना वेस्ट तो देगा ना कि वो कोचिंग में जाएगा ही नहीं, सिर्फ आप ही के पास पढ़ने आएगा। वही करना भी है, वही चाहते भी सारे गवर्नमेंट वगैरह सारे लोग यही चाहते हैं, जो इसलिए आप टीचर भी बने हैं, कंसेप्ट यही है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाते हैं, दोनों ऑप्शन को आपको समझना है। देखिए पाचन तंत्र के बारे में विद्यार्थियों की समझ को समझना, अभी आपने देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा आपको, वो कंफ्यूजन भी मैं दूर कर देता हूं। पाचन तंत्र के बारे में विद्यार्थियों की समझ, पाचन आपने पढ़ाया नहीं, लेकिन आपने पाचन तंत्र के बारे में विद्यार्थियों की समझ समझ को समझना, यानी कैसे ये संभव हो सकता है। पढ़ाते तो वो समझ समझ जाते हैं, लेकिन उन्हें ये जानना चाहा है कि वो रेखा चित्र जो उन्होंने दिया है वहां पे वो क्या करें, अंगों को चित्रित करें। को पाचन तंत्र के कैसे बारे में हो सकता है, हो सकता है कुछ और अंग भी बना देगा, तो वो पाचन तंत्र के बारे में नहीं है, वो अंगों के बारे में है। तो कंसेप्ट क्लियर रखिए कि जब प्रश्न अगर वहां देता है कि पाचन पढ़ा लिए तब तो ठीक ठाक था, लेकिन नहीं पढ़ा है तो जाहिर सी बात है यह पाचन तंत्र के कारण ये ऑप्शन क्या होगा, समझ को नहीं समझना है, ये गलत हो जाएगा। लेकिन इसका तीसरा नंबर जो ऑप्शन है ना, मानव शरीर और पाचन के बारे में, मानव शरीर देखिए क्लियर हो गया, मानव शरीर के बारे में कैसे जानते हैं, अंग के बारे में जानना है यानी मानव शरीर के बारे में उन्हें जानना है। तो मानव शरीर और पाचन के बारे में विद्यार्थियों के पूर्व विचारों की पड़ताल करना, जो भी उनके पूर्व से विचार है उसे पड़ताल करना, ताकि भावी शिक्षण अधिगम सत्र को तदनुसार नियोजित कर सके। यानी वो जानना चाहते, एक हिसाब से मुझे लगता है कि वो नए टीचर होंगे, यानी इसे पहले नहीं पढ़ाएंगे, मतलब मेरा कंसेप्ट ऐसा है। तो वो देखिए किसी भी क्लास में जाइएगा ना तो आपको तो पता होना चाहिए कि लेवल क्या है। अब डायरेक्ट लगेंगे कुछ उल्टा सीधा काम कर रहे हैं तब तो ये गलत है। तो वहाँ पे उन्होंने क्या किया, अलग तरीके से कुछ स्पेशल किया, रेखा चित्र दे दिया। इससे उन्हें क्या पता चल जाएगा कि हाँ, कि किस हद तक उन्हें पूर्व का ज्ञान मिला हुआ है, मानव शरीर के बारे में कैसा जानते हैं और पाचन के बारे में क्या जानते हैं। पाचन तंत्र के बारे में नहीं, कंसेप्ट क्लियर रखिएगा, पाचन तंत्र यानी पूरी क्रिया की बात हो रही है, लेकिन यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाना था किसका, मानव अंग का, ताकि उससे पता चल सके कि जो भी अंग है उसे तो आप जानते ही होंगे, तभी तो चित्र बने। तो वहां पे पड़ताल करना तथा भावी शिक्षण अधिगम सत्र को उसके अनुसार नियोजित करना, यानी उसके अनुसार उस कार्य को चलाना। मुझे लगता है कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो याद रखिएगा, जो भी अगर ये होता है कि ड्राइंग पे मत जाइएगा कि हाँ उसका पोस्टर बनवा दे, करके सीखने पे जाइएगा। दूसरा चीज़ यहाँ कि अगर कोई रेखा चित्र वगैरह बनवा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि उसके पूर्व ज्ञान को जानने की चेष्टा कर रहे हैं। अब कभी भी किसी भी बच्चों को पढ़ाना होता है ना, उसके पूर्व ज्ञान से जोड़ते हुए पढ़ाइएगा, बहुत ही अच्छा होगा। याद हो गया। और जो भी आपको Hindi Club पे ये सारे कंसेप्ट क्लियर कराए जा रहे हैं, ये केवल सीटेट के प्रश्न को ध्यान में रख के क्लियर कराए जाते हैं, ठीक है। इसे सीटेट के संदर्भ में ही यूज कीजिएगा, प्रैक्टिकल लाइफ में आप जैसा सोचते हैं वैसा यूज कर सकते हैं। तो ये बासठ नंबर का आंसर क्या होगा, तीन होगा। आगे बढ़ते हैं, तिरसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा सेवन, क्लास कौन सा है, सेवन, की एक अवधारणा, धुआं ऊपर क्यों उठता है। बहुत ही अच्छा, धुआं ऊपर क्यों उठता है पर प्रभावशाली चर्चा के लिए एक विज्ञान शिक्षक को एक प्रभावशाली चर्चा करना है उन्हें, विज्ञान शिक्षक को। जब भी आपको समझ में नहीं आए ना तो आप इधर इंग्लिश पढ़ लीजिएगा, मैं दोनों नहीं कर रहा हूं क्योंकि वीडियो लंबा होते जा रहा है और अभी मैंने तीन ही क्वेश्चन किया है, बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं।
विज्ञान शिक्षक को क्या करना चाहिए, तो चर्चा के दौरान कम प्रश्न पूछने चाहिए। देखिए सबसे पहले तो मैं इसी को काटूंगा, यानी ए नंबर तो इनका हंड्रेड परसेंट गलत है। कम प्रश्न यानी कम, केवल, ये सब जब भी वर्ड आए ना, कम, केवल, सिर्फ वगैरह, तो ये लगभग गलत ही होते हैं। अब देखिए यहाँ कम प्रश्न पूछने की, अब आज़ादी आप नहीं देना चाहते बच्चे को, यानी उसका सर्वांगीण विकास करने पे रोक लगा रहे हो, इसका मतलब ऑप्शन गलत है। बच्चे का सर्वांगीण विकास करना, सब कुछ का विकास करना, उसे छूट तो दीजिए, तभी तो कुछ करके दिखाएगा। तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा है बच्चे को एक समान मंच देना चाहिए। जी हाँ, सभी बच्चों को एक समान मंच देना चाहिए। अगला है बच्चों की रुचि बनाए रखने के लिए उनकी प्रतिक्रियाओं को स्वीकारना चाहिए। जी हाँ, उनकी प्रतिक्रियाओं को भी स्वीकारना चाहिए, किस तरह की, जिस तरह की प्रतिक्रिया वो दे रहे हैं। कभी भी ऐसा नहीं कि निगेटिव बोलना, गलती किया आप लगे निगेटिव बोलने की ये होता है ये होता है, कुछ जानते नहीं, कुछ आता नहीं है, तो ये ऑप्शन अगर आते हैं तो निश्चित काट दीजिएगा। अगला है चर्चा के अंत में बच्चों के विचारों का सारांश करते हुए आकलन करना चाहिए। जी हाँ, ये भी सही है, आकलन जरूर कीजिएगा, तभी तो पता चलेगा कि बच्चे कहाँ तक समझें, क्या समझें, उनके विचार क्या हैं, तो उस सारांश का आकलन जरूर करना चाहिए। अब यहाँ पे देखा जाए तो एक हमने काट दिया तो इसका आंसर हो जाएगा बी सी डी। तो बी सी डी आपका कितने नंबर है, दो नंबर है। वो लगातार इन्होंने सितंबर 2015 में तीन प्रश्न दिए थे, अब इसका लास्ट में सात प्रश्न दिया दिया है इन्होंने। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। 84 नंबर क्वेश्चन, आठवीं कक्षा का कोई छात्र यह कहता है भारी वस्तुएं जल में डूब जाती हैं और हल्की वस्तुएं जल में तैरती रहती हैं। आठवीं कक्षा का कोई छात्र है, और हमेशा याद रखिए कुछ भी बोले उसे काट के जवाब नहीं देना होता है, अगर काट के जवाब देते हैं उससे संबंधित ऑप्शन आ जाते हैं तो वो गलत होता है। आठवीं कक्षा का कोई छात्र यह कहता है भारी वस्तुएं जल में डूब जाती हैं और हल्की वस्तुएं जल में तैरती हैं। कक्षा आठ के विज्ञान शिक्षक के लिए इस पर प्रतिक्रिया देने के लिए सर्वोत्तम परामर्श क्या होगा, क्या परामर्श होगा, ये चीज आपसे पूछा गया है। यानी वो आठवीं कक्षा का ये है, आप टीचर हैं आठवीं कक्षा के, और वहाँ पे आठवीं कक्षा के एक छात्र कहता है कि भारी वस्तुएं जल में डूब जाती है, हल्की वस्तुएं जल में तैरती रहती हैं। तो इस पे आप क्या परामर्श देंगे, क्या कहेंगे? तो इसमें पहला ऑप्शन है इस कथन को स्वीकार कर लिया जाए क्योंकि यह बच्चे की संकल्पना को इंगित करता है जिसका आदर किया जाना चाहिए। अगर आप बच्चा गलत बोलता है तो उसको स्वीकार कर लीजिए कि हाँ चलिए बच्चों के जो भी संकल्पना है उसे आदर करना चाहिए।
तो ये कभी हो सकता है, यानी गलत भी बोले, कुछ उल्टा सीधा भी बोले को बस आदर देते रहिए। तो मैं काट दूं इसको, चलिए आपने कहा तो मैं काट देता हूँ। दूसरा, बच्चे को स्पष्ट कीजिए कि यह वस्तु का भार नहीं वरन उस वस्तु का घनत्व है जो यह निर्धारित करता है कि कोई वस्तु डूबेगी अथवा तैरेगी। कुछ हद तक ये ठीक है, लेकिन बच्चे को यह स्पष्ट करना है। थोड़ा सा आप देख रहे हैं, थोड़ा सा इस ऑप्शन में ना एक तरह से आदेशात्मक है, यानी एक तरह से आदेश देने वाला ये व्यक्त कर रहा। तो बच्चे को आदेश देना हम हमें अच्छा नहीं लगता कभी भी, डांटना, आदेश देना और उसको एक तरह से उसके कंसेप्ट को मतलब ज़बरदस्ती उस पर लाद देना, कोई भी कंसेप्ट को मतलब एक भार तरीके से उस पर दे देना, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्टी है। मतलब ऑप्शन आएंगे तो समझिएगा कि गलत ही होगा, तो इसको थोड़ा सा डाउटफुल में रखते हैं, उतना मज़ा नहीं आ रहा क्योंकि आदेशात्मक यहाँ जा रहा है कि स्पष्ट कीजिए कि बच्चे को स्पष्ट करना। अब यहाँ पे अगले ऑप्शन पे चलते हैं। अगला ऑप्शन है चाहे लास्ट वाला, उसे स्पष्ट कीजिए कि हल्का अथवा भारी आपेक्षिक पद है, तो इसके भी मैं, मैं काट देता हूँ, स्पष्ट करना है। अब यहाँ पे एक देखिए, एक है प्रतिकारी उदाहरण दीजिए और विभिन्न आकृतियों। अब यहाँ पे प्रतिकारी का मतलब नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ देख लीजिए प्रेजेंट काउंटर एग्जाम्पल्स, और विभिन्न आकृतियों, आकारों और भारों की वस्तुओं की व्यवस्था करके बच्चे को खोजने का अवसर प्रदान कीजिए। अब इसमें कहिए कि क्या गलत है, हमको एक भी उपाय बताइए, तीनों में मैंने काट के रखा है। अब यहाँ पे बताइए, अब यहाँ पे आप करें खोजने का अवसर प्रदान कीजिए, शब्द देख रहे हैं किस तरीके से आपको मिल रहा है, खोजने का अवसर प्रदान कीजिए, और हमने क्या बोल के रखा, अवसर उसे प्रदान कीजिए, खोजने पे विवश कीजिए, करके सीखने पे बल दीजिए, क्योंकि ये साइंस है, इसमें को जब भी प्रश्न आएंगे तो ये सारे ऑप्शन जरूर आएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये सारी चीज, क्योंकि ये साइंस है, विज्ञान, विज्ञान खोज पे ही आधारित होता है, खोज के ही बच्चा सीखता है, करके ही सीखता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और जितना आज डेवलपमेंट देखते हैं वो सारा चीज़ साइंस में ही व्यवस्थित है। तो यहाँ पे देखा जाए तो 84 का आंसर क्या होगा आपका, 3 नंबर। कुछ भी करना था अभी तक जितने भी प्रश्न आए उसमें कुछ भी आपको करना है, कुछ नहीं करना, बस देखना है, टिक करना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं 85 नंबर क्वेश्चन, थोड़ा सा तेजी करेंगे हम लोग। नीचे दी गई कौन सी परिस्थिति विद्यार्थियों को ज्ञान की खोज के लिए सर्वोत्तम अवसर प्रदान करती है? सर्वोत्तम अवसर प्रदान करती है, कौन सा अवसर सबसे ज्यादा प्रदान करेगा? अवसर वाले तो जो भी ऑप्शन होते हैं सही होते हैं, तो उन्होंने अवसर से ही संबंधित प्रश्न पूछ दिया। तो ज्ञान की खोज के लिए सर्वोत्तम अवसर प्रदान करती है। पहला है, विद्यार्थियों को पहले बीजों के अंकुरण का निदर्शन दिखाकर विस्तार से व्याख्या की गई है। अब उसका निर्देशन दिखा दिए, फिर विस्तार से व्याख्या कर दिए, यानी थ्योरी वाली कहानी स्टार्ट हो गई, पूरा डिटेल्स एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, हाँ कि ये होता है ये होता है पूरा, उसी में कोई बैठ के आराम से सोएगा भी। अरे सर का काम ही है बस बोलते रहना, करके दिखाएंगे नहीं, कुछ बताएंगे, बस चीज़ उठाए बस बोल रहे हैं, पूरा एक्सप्लेन कर रहे हैं, व्याख्या कर रहे हैं। आपको अच्छा लगेगा? कहेंगे बहुत बोरिंग क्लास होता है, केवल बोलते रहते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा ना। तो पहला ऑप्शन काट दो, कुछ नहीं करना, व्याख्या के कारण ये गया। दूसरा है विद्यार्थी का बीजों के अंकुरण विषय पर योजनाबद्ध निर्देश निर्देशन के परिष्कृत और विस्तृत सत्र में भाग लेना। एक निर्देशन हो रहा है, उसके परिष्कृत और विस्तृत सत्र में भाग लेने की चर्चा हो रही है कि जहां पे बातचीत वगैरह होगा, जो भी चर्चा होगी वो चीज। तीसरा है इसका, और चौथा, चौथा मैं बता देता हूं, विद्यार्थियों की टीम शिक्षण द्वारा भोजन के अव्यय विषय पर शिक्षा देने, अव्यय विषय पर यह शिक्षा देने की बात हो रही है। ये तीनों थोड़ा भी प्रैक्टिकल रूप में आपको दिखाई दे रहा है कि प्रैक्टिकल यानी खुद से खोज के सीखने पे बल दे रहा है। तो इसमें देखिए तीसरा नंबर, विद्यार्थियों को अंकुरन से संबंधित तथ्यों का, तथ्यों की प्रयोग के द्वारा खोज करने के लिए प्रोत्साहित करना। अब इसमें बताइए, हम कुछ बोलेंगे नहीं, आपको अगर टिक करने के लिए बोलेंगे तो किसको टिक करेंगे? बिना सोचे समझे आप कुछ नहीं कहिएगा सर तीन टिक कर दीजिए सही होगा। क्यों सही होगा कि सर यहाँ प्रयोग करके आप खोजने पे बल दे रहा है, उसी से मतलब प्रोत्साहित भी कर रहा है कि आप ऐसे कीजिए, और बाकी सब वो नहीं कर रहा। तो सबसे ज़्यादा अगर सर्वोत्तम अवसर दिया जा रहा है, अगर तीन नंबर में दिया जा रहा है, वो खोज करके सीखेगा सर, कभी भूलेगा भी नहीं। तीन नंबर टिक कर दो, आपका उत्तर, कोई भी कंफ्यूजन नहीं, तुरंत उत्तर हो। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे देखा जाए तो 86 नंबर कुछ भी है ही नहीं, बस आप झूठ-मूठ का डरते हैं कि साइकोलॉजी सर बता दीजिए, कुछ है ही नहीं, बना के तो देखिए। प्रैक्टिकल टोटल अप्लाइड मोड के क्वेश्चन आते हैं। NCF वगैरह कभी कभी दे देता है, वो तीन चार पीडीएफ हमने दिखाया, उसको पढ़ लीजिए, बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। चलिए 86 नंबर क्वेश्चन है, एक शिक्षक कक्षा में एक जली मोमबत्ती को मेज पर रखता है, उसके बाद एक जार से उसे ढक देता है, एक जार से उसे क्या करता है, ढक देता है। ऑप्शन ए है कुछ देर बाद मोमबत्ती बुझ जाती है। ऑप्शन बी है मोमबत्ती के जलने के लिए हवा आवश्यक है। ऑप्शन सी है मोमबत्ती को जलते रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए। अब इसमें पूछ रहा उपयुक्त तीन कथनों में से ऑप्शन एक है केवल कथन ए अवलोकन है, ऑप्शन दो है कथन ए और बी अवलोकन है, ऑप्शन सी यानी तीन है सभी कथन अवलोकन है, चार है सभी कथन अनुमान है। अब यहां पे अवलोकन और अनुमान दोनों पे डिफरेंसेस आपको पता होना चाहिए।
अवलोकन क्या होता है? अवलोकन मीन्स ऑब्जर्वेशन होता है, ऑब्जर्व करना, उसको देख के ना ऑब्जर्व करना कि ये चीज हुआ, वही अवलोकन है। आपने जब मान लीजिए एक जली हुई मोमबत्ती है, आप खुद रखिए और उसके बाद उसको जार से ढक दीजिए, उसके बाद क्या कीजिए, जार से उसे ढक दीजिए, कोई भी जार है उससे ढक दीजिए, ठीक है। उसके बाद आप अवलोकन करेंगे यानी ऑब्जर्व करेंगे, उनको क्या देखेंगे, मोमबत्ती कुछ देर बाद बुझ गई, यही देखेंगे ना, और कुछ देखेंगे? ये देखेंगे कि जलने के लिए हवा आवश्यक है या मोमबत्ती को जलते रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, ये तो देखेंगे नहीं। ऐसा अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें हवा नहीं गया तो वो बुझ गया तो ये हुआ वो हुआ, ऐसा अनुमान लगाने, ऑब्जर्व नहीं कर सकते। ऑब्जर्व वही चीज़ होगा जो सामने आपके साथ हो रहा है। तो ऑब्जर्व आपने क्या किया, ये केवल कथन ए अवलोकन है, यानी कुछ देर बाद मोमबत्ती बुझ जाती, जैसे ही उसमें हवा खत्म होगा बुझ जाएगी। तो यहाँ पे आपने ऑब्जर्व ये किया कि कुछ देर बाद मोमबत्ती बुझ जाती है। क्लियर हुआ? यहाँ पे कुछ भी पूछना है निश्चित ही नहीं पूछना होगा, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने अवलोकन किया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत सारी चीजें यहाँ क्लियर हो जाएंगी। नीचे दिए गए प्रश्नों में से कौन सा मुक्त अंत वाला प्रश्न है? देखिए, मुक्त अंत वाला यानी ओपन एंडेड, इसे हमेशा इंग्लिश में याद कर लीजिए, मुक्त भी याद कर सकते हैं, मुक्त अंत वाला। मुक्त मीन्स क्या हुआ, खुला। मुक्त मीन्स क्या हुआ, खुला हुआ। जैसे ओपन लिखा है ना, ओपन एंडेड, यानी ऐसा कोई प्रश्न हो जो खुला हुआ हो, जिसके बहुत सारे उत्तर है, कोई एक उत्तर नहीं हो, कोई एक कारण नहीं हो, बहुत सारे उत्तर हो, बहुत तरीके से जो सोचता है उस तरीके से वो उत्तर दे सकता है, कुछ भी उत्तर हो सकता है, तो उसे कहते हैं ओपन एंडेड। और सीटेट में, मैथ में भी, हिंदी में भी, सब जगह ये पूछा जा सकने वाला प्रश्न है ओपन एंडेड। दूसरा होता है क्लोज एंडेड, ये मुक्त है, वो क्लोज होगा। क्लोज मीन्स क्या होगा, एक बंद, जिसे यस नो से भी नाम से जाना जाता है। तो बंद में क्या होता है ना, बंद में होता है कि जिसके फिक्स आंसर हो, मतलब यही होता है। अब वहां शब्दों पे ध्यान मत दीजिएगा, इस तरह से जाके कान पकड़े चाहे इस तरह से कान पकड़े, कान तो पकड़ना ही है। तो वही चीज है। क्लोज्ड जो इंडेड होते हैं वो यस नो में होते हैं, एक लाइन एक शब्द में होगा, तो उसमें क्या होगा ना कि उसके आंसर फिक्स होते हैं। जैसे ऑप्शन से मैं फिक्स करा देता हूं, इसमें एक ही मुक्त अंत वाला प्रश्न है, बाकी सब क्या हो गई, क्लोज इंडेड। तो जब भी प्रश्न आएंगे ना ओपन इंडेड क्लोज इंडेड में, जब भी उसमें कभी कंफ्यूजन मत होइएगा। ओपन इंडेड मीन्स क्या होगा, यानी उसका कोई भी अलग अलग आंसर दे सकता है। क्लोज इंडेड में क्या हो सकता है, फिक्स होगा कि यही कारण होता है, इसी के कारण ये होता है, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन, ऑप्शन एक, केले के छिलके पर हम क्यों फिसल जाते हैं? अब क्यों फिसल जाते हैं, इसका आंसर फिक्स है, कोई ना कोई कारण है जिसके कारण हम फिसल जाते हैं। क्लियर, क्लोज एंडेड हो गया। अब कोई इसमें कह देगा कि इसलिए फिसल जाते हैं क्योंकि जो मतलब हम चलते हैं, किसके कारण चलते हैं? घर्षण के कारण चलते हैं। घर्षण वहां पे क्लोज खत्म हो जाता है इसलिए फिसल जाते हैं, बस एक ही कारण। कोई भी घुमा के जाएगा तो वही कान पकड़ेगा, यानी घर्षण ही बताएगा। वहां पे फिसलन हो गया, गिर गए, किस कारण को? वही घर्षण। दूसरा है, दूसरा छोड़ देते हैं, तीसरा देखते हैं। तीसरा देखिए इतना बड़ा है लेकिन सही नहीं होगा। ऑप्शन नंबर तीन, किसी पीपे यानी बैरल को समतल पृष्ठ पर सरकाने की तुलना में उसे लुढ़काना आसान क्यों होता है? अब यहाँ पे समतल पृष्ठ देख लिए, यानी जो सरफेस है उस पे देखिए, अगर वहां पे कोई चीज है तो उसको सरकाते हैं तो क्या होता है, यानी खींच के उसको सरका के लेके आ रहे हैं तो उससे क्या होगा, ज्यादा बल लगता है। किस कारण से होता है तो ये भी पूछा जा सकता है किस कारण से होता है, कि इसका कोई ना कोई एक निश्चित कारण होगा, यानी कोई ना कोई एक निश्चित आंसर होगा, उसके बाद कोई आंसर नहीं होगा, तो ये फिक्स हुआ। अगला देखिए, ढालू वक्र सड़कों पर फिसलने से किस प्रकार रोकते हैं? अगर ढालू वक्र है उस सड़कों पे फिसलने से किस प्रकार रोकते हैं? कोई ये क्या एक फिक्स आंसर होगा कि इस प्रकार उसे रोकते हैं, कोई ना कोई एक कारण होगा जिसके कारण रोकते हैं। लेकिन ऑप्शन नंबर टू जो है, ये ऑप्शन नंबर टू को ध्यान से पढ़िए, पढ़िए इसको। यदि घर्षण बल ना हो तो क्या होगा? अब उत्तर दीजिए आप, घर्षण बल ना हो तो क्या होगा? आपका उत्तर क्या उसके उत्तर से मैच होगा? वो बोलेगा घर्षण बल नहीं होगा तो हम चल नहीं पाएंगे, कोई कहेगा कि हम उड़ने लगेंगे, कोई कहेगा कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, कोई एक कारण बताइए तो जो फिक्स हो, यानी घुमा के वही कान पकड़ने वाला बात आ रहा है यहाँ पे नहीं आएगा। यहाँ पे ओपन एंडेड हो गया, यानी खुला हुआ दरबार है, जो बोलना है बोलिए उस पर लगातार लेक्चर होते रहेगा, कभी खत्म होने वाला यह है कभी कि घर्षण बल नहीं होगा तो क्या होगा, कभी खत्म हो सकता है ये चीज़, कभी खत्म नहीं होगा, लगातार आप बोलते रहिए घर्षण बल नहीं होगा तो ये ये नहीं होगा, घर्षण बल होगा नहीं होगा तो ये नहीं होगा, ये बाल्टी उड़ने लगेगा, ये हो जाएगा, वो पूरी कहानी जो है कहते रहिएगा। फिर क्या होगा, फिर कभी क्लोज नहीं होगा, इसलिए उसे ओपन एंडेड कहते हैं। मैथ में भी ये पूछा जाता है, मैथ में भी ठीक सेम ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। वो पूछ देगा कि देखिए मैथ में पूछा जाएगा, जैसे मैं मैथ का भी मैं यहाँ ओपन एंडेड क्लोज एंडेड करा देता हूँ, तो बाकी सब यहाँ देख लीजिएगा, ये क्लोज एंडेड है, ये क्लोज एंडेड है, ये क्लोज एंडेड है, लेकिन इसका करेक्ट आंसर यानी ओपन एंडेड यानी मुक्त अंत प्रश्न वाला कौन सा हो जाएगा, दो नंबर। मैथ में कैसे होता है, जैसे चार भागे चार भागे मैं क्या करूं, दो लिख दूं, चार भागे मैं दो कर दूं, तो इसका आप क्या कहिएगा, तो सर इसका आंसर दो होगा, तो ये क्या हो जाएगा, क्लोज एंडेड हो जाएगा। लेकिन मैं कहूं कि कोई भी ऐसा भाग हमें बताइए जिसको भाग देने के बाद ना मुझे दस प्राप्त होता है, पचास प्राप्त होता है, कितना उत्तर दीजिएगा, मिलेगा कभी नहीं मिलेगा, ओपन एंडेड हो गया ना। यानी कैसे आएगा तो बहुत सारे तरीके आप लगा के दे दीजिएगा, जिसका एक कारण नहीं हो सकता, अनेक कारण। मतलब इसके कारण पचास आ जाएगा, इससे इससे भाग दीजिएगा तो पचास आ जाएगा, इससे इससे भाग दीजिएगा तो पचास आ जाएगा, बहुत सारे आंसर हो जाएंगे। फिर वहाँ क्या होगा, ओपन एंडेड प्रश्न हो जाएगा। तो मैथ में भी कंफ्यूजन मत कीजिएगा, जब भी इस तरह के प्रश्न आए तो कभी गलती करके मत आइएगा, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। अब आगे बढ़ते हैं, टाइम तो आपका ज़्यादा ले रहा हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत सारे बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर भी हो रही हैं। 88 नंबर क्वेश्चन, विज्ञान के नियमों और सिद्धांतों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इसमें से कौन सा कथन सत्य है उसे देख, देखना है। तो इसमें पहला है नियम, दृष्टिकोण, तथ्यों। देखिए यहाँ पे दो चीजें हैं, एक नियम है और एक सिद्धांत है। इन दोनों के बारे में चर्चाएं हो रही हैं कि इनमें कौन सा कथन इस विषय में सत्य है। अब सिद्धांत क्या होता है कि जिसे आप थ्योरी के नाम से जानते हैं, नियम क्या होता है जिसे आप लॉ के नाम से जानते हैं। तो लॉ और सिद्धांत के विषय में कौन सा कथन सत्य है ये देखना है। नियम दृष्टि दृष्टिगोचर तथ्यों में संबंधों के साधारणीकृत वर्णन है और सिद्धांत दृष्टिकोण तथ्यों के स्पष्टीकरण। ये तो हमको सही लग रहा है क्योंकि जो भी है सिद्धांत ना वो स्पष्टीकरण ही होता है। तो यहाँ पे एक चीज क्लियर हो गया कि नियम, ये तो जानते हैं ना आप, नियम अलग होते हैं, सिद्धांत अलग होते हैं, तो दोनों चीज अलग अलग होता है। कोई ये सिद्धांत क्या होगा, स्पष्टीकरण होता है, किसी चीज का स्पष्टीकरण ही सिद्धांत होता है, वो यानी थ्योरी होता है। ऐसे भी आप थ्योरी कब देते हैं किसी चीज का थ्योरी लिख के, तो स्पष्टीकरण लिखते हैं कि ये ये होता है, ये ये वो स्पष्टीकरण होगा। ये चीज देखिए, अगर नियम के बारे में लिखा गया नहीं समझ में आ रहा है दूसरा देख लीजिए, साधारणीकृत वर्णन ही होता है नियम। तो यहाँ पे एक चीज क्लियर हो गया कि ये चलिए ठीक है। दूसरा देखते हैं, वैध ठहराए जाने वाले सिद्धांत ही नियम बन जाते हैं, ये तो कभी होगा नहीं, दोनों अलग अलग चीज है। तीसरा है सिद्धांत केवल जीव विज्ञानों में मिलते हैं, केवल शब्द आया मैं कुछ पढ़ूंगा नहीं, आगे काट दूंगा। देखिए यहाँ भी केवल है, यहाँ भी केवल है। अब बताइए सिद्धांत केवल जीव विज्ञान में मिलते हैं, क्या नियम नहीं मिलते हैं वहाँ? और ये देखिए भौतिकी विज्ञान में नियम डाल दिए हैं, चलिए अच्छा ऑप्शन है, दोनों काट दिए हम। सिद्धांत और नियम एक ही है, एक ही है और एक ही प्रकार करते हैं, सिवा इसके कि नियम सिद्धांतों का ही संक्षिप्त रूप होते हैं। अधिकतर लोग इसी को मारे होंगे कि नियम जो होता है सिद्धांत का ही संक्षिप्त रूप होता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, दोनों अलग अलग चीज है, इसलिए इसको भी हम काट देंगे। तो बच गया ये, सही हो गया। अट्ठासी का क्या होगा, एक नंबर होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये 89 नंबर क्वेश्चन, कोई विज्ञान शिक्षिका अपने छात्रों का विभिन्न प्रक्रमण कौशलों में मूल्यांकन करना चाहती है। प्रक्रमण मीन्स क्या होगा, प्रोसेस हुआ, यानी डिफरेंट प्रोसेस स्किल में मूल्यांकन करना चाहती है। छात्रों के विभिन्न प्रक्रमण कौशलों का मूल्यांकन करने के लिए नीचे दिया गया कौन सा साधन सबसे उपयुक्त होगा। अब यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे आपको साक्षात्कार मिलेगा, सबसे उपयुक्त यानी सर्वाधिक उपयुक्त देखना होगा, ये प्रश्नावली है, प्रेक्षण सूची है, कागज पेंसिल परीक्षण है। तो इसमें कौन सा होगा ये आपको टिक करना है। अब इसके लिए आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। जैसे मैं आ, हमने सीसी दिखाया था, आकलन से संबंधित हमने बताया अभी तक कुछ प्रश्न रहते हैं, मूल्यांकन और आकलन, ये दो चीजें हैं। जैसे आकलन से संबंधित एक पीडीएफ हमने दिखाया था, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये चीज हमने दिखाया था आपको, ये कक्षा सिक्स टू एट, इसमें हम 21 नंबर पेज पे चलते हैं तो आपको देखने को कुछ मिल सकता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, शिक्षक के रूप में हमें यह स्पष्ट रूप से समझना चाहिए कि हमें हर चीज़ का परीक्षण नहीं करना होता है। आकलन की अनेक विधाओं में से कक्षा की परिस्थितियों के अनुसार हमें विशिष्ट विषय वस्तु क्षेत्र के लिए उपयुक्त विधा का चयन करना सीखना चाहिए। कागज पेंसिल आकलन का एकमात्र तरीका नहीं हो सकता। समझ में आया? यहाँ पे कागज पेंसिल भी होता है लेकिन एकमात्र तरीका ये नहीं हो सकता। इसमें जब विस्तार रूप से पढ़िएगा ना तो बहुत सारी चीज़ें इसमें क्लियर होगी, लेकिन पेजेस बहुत ज़्यादा 176 है, लेकिन आपको इससे पढ़ना चाहिए। अब यहाँ आते हैं हम लोग फिर से अपने पीडीएफ पे, ये तो यहाँ पे कागज़ पेंसिल परीक्षण तो आपका करेक्ट नहीं हो सकता ना, क्योंकि यहाँ पे क्या सर्वाधिक उपयुक्त, तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका परीक्षण सूची, यानी एब्जॉर्ब, यहाँ जो शब्द है ना एब्जॉर्ब शेड्यूल, तो ये एब्जॉर्ब के कारण ये सही हो जाएगा, क्योंकि वहां पे आपने एब्जॉर्ब किया था। किसमें एब्जॉर्ब किया था? जब मोमबत्ती को पूछते हुए आपने देखा था, ये ऑब्जर्व किया था। इस तरह का प्रैक्टिकल करेंगे तो कुछ ना कुछ ऑब्जर्व करेंगे, तो ये सबसे सर्वाधिक उपयुक्त होगा, यानी करके आप सीख रहे हैं एक तरीके से। तो ये आपका ऑप्शन सबसे, वैसे सारे हैं, याद रखिएगा सारे हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट सब सर्वाधिक उपयुक्त क्या होगा, तो आपका तीन नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 90 नंबर क्वेश्चन, ये निश्चित ही लास्ट होगा और वीडियो भी हम जल्दी अब क्लोज करेंगे। निम्नलिखित में से विज्ञान शिक्षण का कौन सा लक्ष्य उच्च प्राथमिक स्तर पर नहीं होना चाहिए? उच्च प्राथमिक प्राथमिक स्तर पे नहीं होना चाहिए, वो है, देखिए इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, और कंफ्यूजन ये है कि अगर आप गाइड देख रहे होंगे उसमें कुछ और आंसर मिलेगा, सीटेट का ऑफिशियल आंसर की देखिएगा तो कुछ और आंसर मिलेगा। तो यहाँ पे पहला देखिए, विज्ञान शिक्षा को सीखने वाले प्रतिदिन अनुभव से संबंधित करना, ये सही है, अनुभव से ही संबंधित करना चाहिए। जिज्ञासा का पोषण है, वैज्ञानिक स्वभाव का विकास करना, जिज्ञासा भी दिया या अनुभव दिया तो, तो सही हो गया। यहाँ जिज्ञासा की बात की जा रही है तो बहुत अच्छा है। यहाँ पे दो जो ऑप्शन है ना, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा। अगर गाइड वगैरह देखेंगे तो आपको तीन नंबर ऑप्शन टिक करने को मिला होगा। मूल्यों को आत्मसात करना, तो मूल्यों को यानी जो भी वैल्यूज है उसको आत्मसात करना, एक तरह से रिमेंबर करने वाली प्रवृत्ति यहाँ दिख रही है, लेकिन सीटेट ने इसका आंसर ये दिया था।
विज्ञान के तत्वों को सीखने वालों को प्रस्तुत करना। अगर यहाँ जो भी तथ्य है उसके सामने डिस्प्ले करके केवल दिखा रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब यहाँ पे मूल्यों को आत्मसात करना ये भी लगभग गलत है, लेकिन नहीं होना चाहिए। अगर देखा जाए तो ये नहीं होना चाहिए। जो भी वैल्यूज है उसको आत्मसात किया जा सकता है, कुछ हद तक सही है। इसको भी मैं मानता हूँ कि इसको ऑप्शन उन्हें ये नहीं देना चाहिए, कुछ और ऑप्शन देना चाहिए। नहीं, कुछ हद तक सही है लेकिन ये तो नहीं होना चाहिए। लेकिन यही अगर अलग तरीके से वो कहते हैं कि विज्ञान के जो भी तथ्य हैं उसको प्रैक्टिकल रूप से प्रस्तुत करना, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा उनके सोच पे भी डिपेंड करता है। कुछ प्रश्न इधर से उधर होंगे, एक या दो प्रश्न, ज़्यादा नहीं हो सकते, एक या दो प्रश्न। को यहाँ पे देखा जाए तो इनका ये ऑप्शन उन्होंने सीटेट ने ऑफिशियल आंसर की में ये आंसर मारा था, गाइड वगैरह में देखेंगे तो ये आंसर होगा। अगर देखा जाए तो ये उन्होंने ठीक ही किया, दोनों हो सकते हैं। वैसे मेरे ख्याल से उस समय जो भी आ, मतलब आंसर दिए होंगे, अगर ऑब्जेक्शन किए होंगे इस प्रश्न पे तो निश्चित ही उन्हें एक मार्क्स मिल सकता हो सकता है। इस बार तो 2018 में उन्होंने तो बहुत ज़्यादा उल्टा सीधा किया था, लेकिन ऐसा दोबारा मेरे ख्याल से आगे नहीं हो सकता है। फिलहाल इस वीडियो में हम इतना ही बोलेंगे कि आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए, बहुत ही अच्छे तरीके से मन से तैयारी कीजिए। जिस तरीके से आपको एक एक चीज़ क्लियर करके बताया जा रहा है, विषय वस्तु कैसे पढ़ना है, कैसे अप्लाइड मोड के प्रश्नों को सॉल्व करना है, क्या क्या आपको पढ़ना चाहिए। अभी टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से बहुत सारे पीडीएफ जो विज्ञान के, अब वहाँ पे आप सर्च नहीं कर पाते हैं, आप मुझसे मांगते हैं सर ये पीडीएफ दीजिए, तो वो पीडीएफ आपको हम नहीं दे पाएंगे। इसलिए नहीं दे पाएंगे क्योंकि वहाँ पे मतलब बहुत सारे मैसेज है, बहुत सारे लोग हैं, सारे मुझे ही मैसेज करते हैं और बहुत बार मैंने दिया है। वहाँ पे ऊपर जाना है, आपको सर्च बटन पे दबाना है, वहाँ जो भी लिखना वो लिखे, पीडीएफ केवल लिख दीजिएगा, बहुत सारे पीडीएफ आ जाएंगे। नहीं तो स्क्रॉल करके कितना 10 मिनट आधा घंटा लगेगा, एक बार तो मिल जाएगा ना कि इतने सारे कॉन्टैक्ट Hindi Club में डाले गए हैं, जो बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा मेहनत आपको ज़रूर करना चाहिए। वहाँ सर्च कीजिएगा, नहीं तो ऊपर जाइएगा, टेलीग्राम में ऐसी सुविधा है कि पहले से भी जो मैसेज दिए गए हैं वो आप देख सकते हैं, कि ऊपर स्क्रॉल करके जाइएगा, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो मुझे आशा नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप अपने साइंस यानी विज्ञान में CTET Paper 2 में बहुत ही अच्छा करेंगे, अगर आपका विषय गणित और विज्ञान होगा तो। इसके बाद निश्चित ही हम नेक्स्ट वीडियो और भी लेके आएंगे, शिक्षण विधियों से संबंधित भी विज्ञान का ला सकते हैं हम लोग। जल्दी बहुत सारे वीडियोस आएंगे, जल्दी आपका ऑनलाइन टेस्ट भी हम कोशिश करेंगे कि प्रैक्टिस सेट वगैरह, कुछ मूल्य लगे, कुछ पैसे लगे हैं, लेकिन आपका प्रैक्टिस सेट भी जल्दी हम चाहेंगे शुरू करने के लिए। इसके अलावा हम आपसे एक छोटा सा प्रश्न भी पूछना चाहेंगे। जैसे मैं जब हम क्लास 8 का जब हम पढ़ा रहे थे तो उसमें एक छोटा सा प्रश्न है, क्लास 8 का एक चैप्टर थोड़ा सा हमने आपको हिंट्स दिया था कि आप जानते हैं के बारे में, वहाँ एक छोटा सा प्रश्न पूछना चाहते हैं कि बकरी के दूध का पाचन गाय के दूध के पाचन की अपेक्षा डैश डैश होता है, आसान होता है या आसान नहीं होता है। फिर से सुनिए, बकरी के दूध का पाचन, बकरी का दूध का जो पाचन होता है गाय के दूध के अपेक्षा आसान होता है या आसान नहीं होता है? बस इसका जवाब हमें जरूर दीजिए ताकि हम भी समझे कि आप अच्छे तरीके से एनसीईआरटी बुक भी पढ़ रहे हैं, साथ में प्रैक्टिकल जो भी प्रश्न है उसे भी देख रहे हैं। तो आज इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई उमंग के साथ, एक नए हौसले के साथ, ताकि इस बार सीटेट आप अच्छे तरीके से क्रैक कर सकें। तो दे इस वीडियो में विदा। जो भी सीटेट के वीडियोस साइंस के बने हैं उसे देखना जरूर मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Okay, bye bye.
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।